जैसा कि आज हम आपको बताने वाले हैं amoxicillin and potassium clavulanate tablet का उपयोग कहां कहां किया जाता है किन किन समस्या किन किन बीमारी में किया जाता है, इसका पूरा डिटेल से आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे। जैसे कि आप जानते हैं कि Amoxicillin_Pottasium_Clavulnate ये एक एंटीबायोटिक मेडिसिन होता है और इस मेडिसिन का उपयोग बैक्टीरियल इन्फेक्शन में किया जाता है। और दूसरा है हमारा स्किन इन्फेक्शन, अगर किसी के स्किन पर किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तो वहाँ पर भी इस मेडिसिन का काफ़ी ज़्यादा उपयोग किया जाता है। और इस मेडिसिन का उपयोग सर्जरी के दौरान भी किया जाता है, जैसे कि अगर किसी का घाव नहीं भरता है तो वहाँ पर भी इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है घाव को भरने के लिए। और अगला हमारा यूटीआई, यानी अगर किसी के मूत्र मार्ग में किसी प्रकार की समस्या हो जाता है तो वहाँ पर भी इस मेडिसिन का उपयोग डॉक्टर के द्वारा किया जाता है। और अगला हमारा है ईयर इन्फेक्शन, अगर किसी के कान में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तो वहाँ पर भी डॉक्टर के द्वारा इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है। और जैसे कि अगर किसी के दांत में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तो वहाँ पर भी डॉक्टर के द्वारा इस मेडिसिन का काफ़ी ज़्यादा उपयोग किया जाता है। और जैसे कि अगर किसी के नाक में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तो वहाँ पर भी डॉक्टर के द्वारा इस मेडिसिन का काफ़ी ज़्यादा उपयोग किया जाता है। और जैसे कि अगर किसी के थ्रोट इन्फेक्शन, अगर किसी के गले में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तो वहाँ पर भी डॉक्टर के द्वारा इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है। जैसे कि आप जानते हैं यह ड्रॉप फॉर्म में और टेबलेट फॉर्म में आता है और ये एमोक्सिसिलिन सिंपल भी या सिंपल कम्बिनेशन में भी आता है। छोटे बच्चों के लिए ड्रॉप दिया जाता है और बड़ों के लिए टेबलेट दिया जाता है। डॉक्टर मरीज की स्थिति और उसकी कंडीशन को देखते हुए इसका डोज निर्धारित करके देते हैं। यह वीडियो सिर्फ जानकारी के लिए है, कोई भी दवा आप वीडियो देख करके ना लें।